अब आपको आवाज की कॉपी करके आउडियो फ्रॉड कैसे होता ये भी बताता हूँ आजकल मार्केट में एक नए तरह का आनलाइन फ्रॉड आया हुआ है इसका नाम है वोईस क्लोनिंग फ्रॉड इसमें साइबर ठग एयाई की मदद से आपकी आवाज की हुबा हु कॉपी कर ले रहे मतलब फोन पर बात करने के दौरान आपकी आवाज बात करने का तरीका सब कुछ कॉपी हो जाएगा इसके बाद ये लोग आपके परिवार रिष्टेदार या किसी दोस्त को फोन करेंगे और आपकी आवाज में उससे कहेंगे कि आप किसी मुसीबत में फस गए हैं आपका मुबाइल खराब हो गया और अचानक पैसे की जरूरत पढ़ गई अब आपको तो लगे है कि आवाज तो सेम है तो आप इसके लिए अलग से बार कोड भेज देंगे आपको क्योंकि आपका फोन तो काम नहीं कर रहा है भाई वो यहीं बोलेगा कि बھई मैं मुसीबत में फसा हूँ मेरा फोन ने कर रहा है, यार एक काम कर इतना कर पाँंचademजार रुपे बेज़े, मान लिजैंक एक अ-गामपल देना, आवाज मैच कर रही है, आप फस गए पाँंच ease जार रुपे, बोलेगा कि यार मेरा फोन काम ने कर रहा है, तो फलाने के नंबर से बेज रहा हूँ तो आपको शक भी नहीं होगा कि दूसरे नंबर से बारकोड क्यों आ रहा है इस जल्दवाजी में आपके परिवार के लोग या दोथ पैसा ट्रांसफर कर देंगे तो आवाज वही है जो आपकी है ये तो सिर्फ एक उधारण है ये साइबर ठग आपकी आवाज को कॉपी करके बहुत से बहाने बता कर पैसा ट्रांसफर करवाते हैं जैसे एक्सिडेंट हो गया पर्स चोरी हो गया है इसके लावा ये ठग इस नकली आवाज से डेबिट या क्रेट काड की डीटेल भी पूछ लेते हैं घर पे मान लिज़े आपके पती के आवाज में फोन आया है कि सुनो जरा वो क्रेट का डीटेल बताना आज लिखना भूल गया हूँ या लाना भूल गया हूँ आपने बता दिया हो गया कंड आवाज सुनकर ये भरोसा ही नहीं होता कि कोई और बोल रहा है तो इसलिए अगर इस तरह का कोई फोन आपके पास दूसरे नंबर से आ रहा है जिसमें आपका कोई अपना फोन कर रहा है और कह रहा है कि मेरे साथ यह हो गया वो हो गया मदद करो पैसा दो तो उसको बोलिए रखो और फिर अपने उस रिष्टिदार के खुद के नंबर पर फोन कीजिए कि तुमने ऐसा फोन किया था कि नहीं इस फ्रॉड के बारे में आप में से बहुत से लोग जानते भी नहीं होंगे इसमें 85% लोग इस प्रॉड का शिकार हो गए, 4000 लोगों पे सर्वे हुआ, इसमें 85% लोग इस प्रॉड का शिकार हो गए, यानि ये लोग पहचानी नहीं पाए कि फोन करने वाला कोई अपना नहीं बलकि ठग है सोची कितनी सेम आवाज होती होगी, 4000 में से 85% लोग फ़स गए, इसके लावा करीब 2000 लोग ऐसे थे जिन्होंने 50,000 रुपे ट्रांसफर भी कर दिये इन 4000 लोगों में से 46% लोगों को माता पिता की आवाज में कॉल आई थी, 34% को पत्री के आवाज में कॉल आई थी और 20% लोगों को उनके बच्चों के आवाज में कॉल की गई थी तो अगली बार बहुत ध्यान रखिए, यह AI यह सब चीज़ें जो आ रही है यह इस तरह का खत्रा भी पैदा कर रही है फोन आए मदद के लिए, तो काट के खुद फोन लगाईए और पता कीजिए कि वही आदमी है कि नहीं जिसके आवाज बताई चाहिए